इस वक्त हमारे साथ पुरागड बंजारा पीठ धर्म पीठ वहां के महंत जितंद्र महराज साब हैं और आपने बंजारा समाज के जाती प्रमाण पत्र का दुरूपयोगरा उसको लेकर आज उन्होंने समाजिक नया मंत्री से मुद्दा उठाया है दरसल क्या मामला है और कि क्या मामला था जिसको लेकर आज आप समाजिक नया मंत्री से मिले थे यह था जैसा हम आरक्षन में भीजे एंटी में आते हैं और वीजे एंटी में सुला जाती का समाविष्ट है तो कुछ बुगस राजपूद भाम्टा को लेकर कुछ लोगों ने समाज कल्यान अधिकार को पकड़के महाराष्टर के 20 जिल्लों में समाज कल्यान अधिकारी को पैसे की लेन देन करके बोगस प्रमान पत्रजाती का बनाया और उससे हमारा ऐसा नुकसान हुआ कि हमारे वीजे प्रजाती में आने वाले जो लड़के है लड़किया है यह जो डॉक्टर भन रहे थ नेट एक्जाम पास होकर भी यह वो मुकाम तक नहीं जा रहे थे क्योंकि बोगस प्रमान पत्र के आधार पर यह बोगस जाती के लोग उसमें घुज जाते थे या उस सरकारी नौकरी का लाब यह लोग हमको नहीं मिलता था यह लोग ले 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 थे तो महाराष्ट के और देवी गोर बंजारा धर्मपीट पर आकर के मुझे और अधर्निय किशन भव राटोड जी को यह प्रकरन हमारे सामने रखा और हमें बोला कि यह बहुत बड़ा सामाजी की विशय है और यह विशय में हमें धर्मपीट से न्याय मिलना चाहिए क्योंकि यह अपने जात जी राटोड और यह प्रकरन के जो याचिका करते हैं बुल्ठाना के राजेस राटोड और एक जो युवा वर्ग का नेतरुत्व करती है लड़की नेहा पोवार को इन सबको और हमारे साथ में डॉक्टर और पत्रकार थे और यहां पर आके आज हमने यह जो बाब है यह स मुंडे साब के सामने रखकर हमने मुंडे साब को बोला कि इसमें जो बोगस प्रमान पत्र जो कहीं सालों से जो हुए है तो हमको 2017 से जो अभी तक हुए है यह रद्द करके होना और यह रद्द करने के बाद यह रैकेट में जितने लोग शामिल है जितने अधिकारियों न इतने बड़े पैमाने पर यह धादली हो रही है और जो समाजिक नया विभाग के अधिकारी हैं आपका संकेत उसरब भी है को लोग भी इसमें सामिल है इसे क्या सरकार के ध्यान में यह नहीं आ रहा है इस तरह की धादली चल लगी है यह इतना बड़ा रैकेट है कि इसमें जैसा बीज जिल्ले से यह काम हुआ था तो यह ततकालीन जितने समाजिक समाज कल्यान आधिकारी थे यह सब समाज कल्यान आधिकारियों का इस रैकेट में हाथ है तो कहीं तो भी यह सबी आधिकारी अभी सरकार में बड़े पोस्ट पर है तो कहीं न कहीं यह जो प्रकरन ह इसको दभाने की कोशिस इन अधिकारियों की चालू है लेकिन हमारे पास इस पामले के अच्छे अच्छे प्रमान है जैसा कि अभी बुल्ठाना जो डिस्टीक है बुल्ठाना डिस्टीक में जो मैंने बोला कि वो जो हमारा चिकली तैसिल है यह चिकली तैसिल के तैसिल विभाग से रेवनी विबाग से हमें ऐसा प्रमान पत्र बरामत हुआ है कि ये तैसिल में राजपूद भाम्टा ये समाज का कोई आदमी या कोई कुटुम हीहाँ पर रहता ही नहीं अब वो ही जिल्ले में वो ही तालूके से हजार प्रमान पत्र बोगस समाज कर लियाना आदिकाड़ी में बना दिया तो यह प्रमान हमारे पास है इसके आधार पर हमारी यह सब लड़ाई चालू है ये जो आने ओले दिनों में ये सब भाड़ा इनका फूट के रहे अपने सामाजिक नयाय मंत्री से जब इसकी गुहार लगाई कि इस पर कारवाई होनी चाहिए तो सामाजिक नयाय मंत्री धनजे मुंडे का रवया क्या था उन्होंने किस तरक आपको आस्वासन दिया और ये कब तक मामला लगभग निपट सकता है जैसा कि पूरी बात हमारी सुनने के बाद नयाय मंत्री धनजे मुंडे जी ने अपने समंदीत विबाग के कुछ आदिकारी को बुला के सब को हमें आस्वासित किया और हमारे सामने सब को बुला कर मीटिंग आरेज करने को सब को बोला कि ये पंदरा दीन के अंदर जो जो जिल्ले इस घटना से प्रभावी थाए उन सभी जिल्ले के लोगों को यहां पर अपसरों को बुला के ये मीटिंग लेकर के जो इसमें नयाय में देना है तो हमी इसमें आपको जो आपको करना चाहिए हो करेंगे और नयाय देंगे आपने कहा कि जितने भी वहां के च्छत्री जो राजनितिक दल है या मंतराले में बैटने वाला अधिकारी हैं कहीं न कहीं उन से नयाय नहीं वाओं को मिल पाया है इसके बाद वो धर्मपीट तक आए हैं आपसे नयाय की गुहार लगा रहे है आपको नहीं लगता कि जितने भी उससे जुड़े हुए राजनितिक दल है अनेता हैं वो इस मामले में पूरी तरह से फेल रहे हैं और बंजारा समाज की बड़ी उप्यक्षा हुई है इसे यह सब राजिक राजनितिक दल समाजिक संगटना यह सब फेल हो चुके हैं क्योंकि कहीं न कहीं कहीं न कहीं राजकारन को लेकर फालिटिकल फायदा देखकर इन लोगों ने यह प्रशन के ऊपर अंदेका किया है ध्यान दिया नहीं इसका परिणाम बहुत बुरा हुआ है समाज के लड़कों पर और यह सब बात यह समाज के यूवाव को मालूम हो चुकी है आप करके उन्होंने धर्मपीट से आपेक्षा रखी है न्याय हमें धर्मपीट मिला के देंगी अब चुकी वो धर्मपीट तक आ गए हैं तो किस तरह से आप भरोसा उन्हें दिला रहे हैं कि आने वाले समय में अगर सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया समाजिक नया मंत्री ने अगर ध्यान नहीं दिया और इसका समचित समाधान नहीं निकला तो धर्मपीट के जरिये किस तरह का आंदोलन या किस तरह की रणीती होगी ताकि जो युवा हैं अगर सरकार ने अगर नहीं दिया हमारे लड़को को नहीं दिया तो मैं खुद धर्मपीट से यह सभी युवाव को लेकर बंजारा समाज के युवाव को लेकर George student को लेकर सबी लोगों को लेकर माय मंत्रा लेकर सामने धरना दूंगा और न्याय मांगूंगा ये प्रजाती में ये अगर यह कुछ सरकार के तरफ से अगर इन सभी लोगों को या हमारे यूवकों को अगर नियाए नहीं मिलता है अंदोलन पर अंदोलन पर अब उम्मीद ही इस चीज की है कि गोर बंजारा जो धर्म पीठ है वहां से वाओं को नियाए जरूर मिलेगा कैमरावन रविचंद के साथ मैं सुधिर सर्मा टीवीवन इंडिया नवीम भई